अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आज हम शुरू करेंगे एक नई रेसिपी। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो आज हम बनाने वाले हैं फूल gobi masala, जो कि बहुत ही tasty होता है। तो उसके लिए ये pressure cooker पे मैंने लिया है दो टेबल स्पून तेल। गर्म होने के बाद हम उसमें ऐड करेंगे तकरीबन एक टीस्पून ज़ीरा और मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक इंच के करीब दालचीनी। और हम इसमें ऐड करेंगे इलायची। चाहो तो आप इलायची ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर इलायची पाउडर ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून इलायची पाउडर। अभी मैंने मीडियम साइज़ प्याज को चॉप कर लिया था, उसे कट करके मैं इसमें तेल में मिला रही हूँ और मैं इसे अच्छे से चला लूँगी। हम फूल गोभी को pressure cooker में बनाएंगे, बस दो विजल्स पे ये आसानी से बहुत जल्द पक जाएगा। तो मैं इसे pressure cooker में बना रही हूँ, इसका भी तरीक़ा आप देख लीजिएगा। वैसे तो फूल गोभी बहुत जल्दी पक जाती है, उसे pressure cooker की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको जल्दी सब काम करने हैं तो आप ऐसे बना सकते हो। चाहो तो आप सारी चीज़ें एक साथ भी डाल के इसे रख सकते हो, लेकिन मैं पहले प्याज को फ्राई कर लूँगी और थोड़े से आलू को भी फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पर प्याज थोड़ी सी कलर चेंज हो चुका है, थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसमें अदरक लहसुन ऐड कर लूँगी। अदरक लहसुन तकरीबन एक टीस्पून मैंने ऐड किया है। अदरक लहसुन ऐड करने के बाद आप इसे दोबारा से चला लें। जब अदरक लहसुन का कच्ची स्मेल जो होती है वो निकल जाए, जब खुशबू आने लगे, तब तक हम इसे ऐसे ही चलाएंगे। ये रेसिपी बहुत ही tasty बनकर तैयार होती है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हो। वैसे तो फूल गोभी हर किसी को पसंद ही होती है। अब मैं यहाँ पर हल्दी ऐड कर लूँगी। पहले हल्दी मैं इसलिए ऐड करती हूँ क्योंकि करी का कलर अच्छा आता है, तो मैं पहले हल्दी ऐड कर लूँगी, दोबारा से इसे चला लूँगी। तो मैं इसे दोबारा से चला रही हूँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं नमक ले रही हूँ, तकरीबन एक टीस्पून मैंने यहाँ पर नमक लिया है। तो नमक ले लेंगे, दोबारा से इसे हम चला लेंगे। उसके बाद हमने ऐड करनी है मिर्ची। आप चाहो तो हरी मिर्च भी इसके साथ ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पर वन एंड हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी, दोबारा से इसे चला लूँगी। टमाटर भी साथ में मैंने कट करके साइड में रखे हुए हैं। बस थोड़े से टमाटर, तकरीबन एक मीडियम साइज़ टमाटर या फिर छोटे टमाटर होंगे तो दो दो टमाटर आप ले सकते हो। तो उसे कट कर लें और इसे चला लें। जब तक ये थोड़ा सा गल ना जाए तब तक हमें इसे पकाना है। तो टमाटर ऑलमोस्ट गल चुके हैं। अगर आपको चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो, अगर ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाए तो। और एक मीडियम साइज़ मैंने आलू लिए हैं, तो आलू भी लेंगे हम, दोबारा से इसे चला लेंगे।
फूल गोभी में जो है ना कीड़े बहुत होते हैं तो इस बात का आप ख्याल रखिएगा। बेहतर तरीक़ा तो ये है, जब आप फूल गोभी वॉश करोगे तो आप गर्म पानी में उसे थोड़ा सा भिगो के रखें। तो ऑलरेडी मैंने पानी गर्म कर लिया है और फूल गोभी को कट करके मैंने उसे भिगो के रखा है। तो फूल गोभी मैंने वॉश कर ली गर्म पानी से, दोबारा से फिर नॉर्मल वाटर से उसे वॉश कर लें। तो ये फूल गोभी जो साइज़ आपको चाहिए वो साइज़ की आप कट कर लें और फिर इसे में ऐड कर लें। ऐड करने के बाद हम यहाँ पर हाफ़ कप पानी ऐड करेंगे क्योंकि हम इसे प्रेशर कुक कर रहे हैं तो ये नीचे पकड़ना नहीं, इसलिए हमने यहाँ पर पानी ऐड करना है। तो बस इससे ज़्यादा पानी आप ऐड ना करें, थोड़ा सा पानी बस इसमें ऐड कर लें। तो मैं यहाँ पर ऐड करूँगी हाफ़ कप पानी। तो चलें अब हम इसमें पानी ऐड कर लिए, पानी ऐड कर लेंगे और फिर इसको प्रेशर कुक कर लेंगे। बस दो वेसल से ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है। अगर आपने उसकी स्टीम वैसे ही रखना है तो आप उसे सिर्फ एक ही वेसल तक कुक करेंगे। अगर आपने उसी वक्त पे स्टीम निकालना है तो आप उसे दो वेसल्स पे कुक कर लें। तो देखिए दो वेसल्स पे कुक हो चुकी है, ऑलमोस्ट हमारी सारी सब्ज़ी गल चुकी है, बहुत ही tasty और yummy लग रही है। अब थोड़ा सा जो पानी यहाँ पर हमें दिख रहा है उसको हम हाई फ्लेम पर रख के चला लेंगे। आप दोबारा से चलाते इसे आप आपस में चलाते रहे ताकि नीचे पकड़ ना लें। तो अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा मैं ऐड करती हूँ क्योंकि मुझे इसका टेस्ट अच्छा लगता है। तो वन एंड हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पर धनिया ऐड किया है। धनिया पाउडर इसे यहाँ पर ऐड कर ले, चाहो तो आप उसी वक्त तैयार कर सकते हो या फिर पिसा हुआ भी ले सकते हो। और हम थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर। धनिया पाउडर ऐड करें, इसे आपस में चला लें, फिर दोबारा से थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर ले लें। ज़ीरा पाउडर आप चाहो तो हाफ़ टी स्पून भी ले सकते हो। तो ज़ीरा पाउडर भी ऐड कर लिया है मैंने और बस इसे चला लेंगे। और तकरीबन हमने इसे दो से तीन मिनट तक के लिए ऐसे ही फ्लेम पर चलाना है, या फिर अगर पानी ज़्यादा होगा तो जब तक इसका पानी सूख ना जाए तब तक हमें चलाना है। जैसे भी हमें चाहिए अपनी करी उस तरीके से हम इसको, इसके पानी को सुखा लेंगे। तो बस मैं यहाँ पर दो मिनट के लिए इसे रखूँगी। मैंने फ्लेम को मीडियम कर लिया है। तो दो मिनट बाद देखिए माशाल्लाह से बहुत अच्छा से करी हम हमारी तैयार हो चुकी है। अब आप इसे एंजॉय करें। जाने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और इस वीडियो को शेयर करें। खुदा हाफ़िज़।